NeoArchean का टाइम पीरियड है 2.8 से 2.5 अरब साल पहले। आज से करीब 2.7 अरब साल पहले साइनोबैक्टीरिया नामक नीले हरे सूक्ष्म जीव पृथ्वी के महासागरों में पनपते थे। उन्होंने गैसियस या फ्री ऑक्सीजन को कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और सूर्य के प्रकाश से बनाया। इस प्रक्रिया को Photosynthesis कहा जाता है। ऑक्सीजेनिक Photosynthesis पहले इस एरा में विकसित हुआ था और ऑक्सीजन कैटास्ट्रॉफी के लिए जवाबदेह था, जो बाद में वातावरण में ऑक्सीजन के एक जहरीले बिल्डअप से पैलियोप्रोटीरोजोइक में होने वाला था। जैसा कि साइनोबैक्टीरिया ने अधिक फ्री ऑक्सीजन बनाया, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा आज के लेवल का एक प्रतिशत तक पहुंच गया, जो 21 प्रतिशत है। Archean Eon के दौरान कुछ प्रोकैरियोट्स ने Photosynthesis के लिए मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर का विकास किया, जिसने उन्होंने उन्हें शुरू में सूर्य का प्रकाश वातावरण से हाइड्रोजन को निकालने के लिए उपयोग किया और बाद में सूर्य का प्रकाश ऑक्सीजन की रिलीज के साथ वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड से कार्बन को निकालने के लिए उपयोग किया। इस प्रकार एक पर्यावरण बना जो यूकैरियोटिक सेल्स और जीवन के मल्टीसेलुलर रूपों का समर्थन कर सकता है। तब के महासागरों में आयरन और सिलिकॉन की मात्रा ज़्यादा थी। ये सबमरीन ज्वालामुखियों से आते थे। महासागर आयरन और सिलिकॉन से भरा है और इसमें ऑक्सीजन भी है। जब आयरन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है तो आयरन में जंग लग जाती है। इसलिए समय के साथ सी फ्लोर ने जंग लगा आयरन इकट्ठा किया। महासागरों में ऑक्सीजन से जंग लगा आयरन का निर्माण जारी रहा। घटते तापमान के साथ फोटो ऑटोट्रॉपिक ऑक्सीडेशन दर धीमी हो जाती है और साथ ही कम तापमान में सिलिकॉन मिनरल समुद्र के पानी से निकल जाता है। सिलिकॉन मिनरल तब सी फ्लोर पर इकट्ठा होता है। इस तरह सी फ्लोर पर ऑल्टरनेट सिलिकॉन और आयरन रिच लेयर का गठन हुआ। इस लेयर को Banded iron Formation कहते हैं। दुनिया के अधिकांश आयरन और भंडार Archean Eon में उत्पन्न किए गए थे। Banded iron Formation को पूरी दुनिया में जैसे ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और रशिया में पाया गया है।
साइनोबैक्टीरिया ने Photosynthesis से फ्री ऑक्सीजन बनाया। जब महासागर के पानी में मौजूद आयरन फ्री ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है तो आयरन में जंग लग जाता है, इसलिए समय के साथ सी फ्लोर ने जंग लगा आयरन इकट्ठा किया। इस तरह फ्री ऑक्सीजन नहीं बचती थी। ये जीवों के लिए फायदेमंद था क्योंकि उस समय फ्री ऑक्सीजन उनके लिए जहरीली थी। इस तरह पृथ्वी के प्रारंभिक महासागरों में विकसित होने के लिए प्रारंभिक एनएरोबिक को मदद मिली। पर आखिर कब तक महासागर के पानी में मौजूद आयरन मदद कर सकते थे? एक दिन उन्हें भी खत्म होना था। जब महासागरों में जंग लगने के लिए अधिक आयरन नहीं था तो ऑक्सीजन वायुमंडल में प्रवेश कर गई। आज से करीब 2.4 से 2.3 अरब साल पहले साइनोबैक्टीरिया के पूर्वजों से ऑक्सीजन की वायुमंडल में तेजी से बाढ़ सी आ गई। इस इवेंट को ग्रेट ऑक्सीडेशन इवेंट कहते हैं, जब वातावरण पहली बार ऑक्सीजन युक्त हो गया था। आर्कियन प्रोटीरोजोइक सीमा के समय तक लगभग 2.5 अरब साल पहले कई छोटे-छोटे क्रैटॉन्स मिलकर एक बड़ा सुपर कॉन्टिनेंट बनाते हैं, जिसे कीनोरलैंड कहते हैं। इस अवधि के दौरान लगभग 2.7 अरब साल पहले सुपर कॉन्टिनेंट कीनोरलैंड का गठन हुआ था। यह बताने के लिए सबूत है कि पृथ्वी को आर्कियन के अंतिम युग के दौरान एक और सर्वनाशपूर्ण घटना का सामना करना पड़ा, एक प्राकृतिक घटना जिसे Mantle overturn के रूप में जाना जाता है, जो तब होता है जब पृथ्वी के मेंटल की दो परतें अपनी स्थिति को उलट देती हैं। परिणाम बड़े पैमाने पर ज्वालामुखी हो सकता है कि बैक्टीरिया की कई प्रजातियों का सफाया हो गया हो और शायद जीवन के किसी भी रूप का। Archean Eon ने एक समय को चिन्हित किया जब पृथ्वी की जलवायु स्थिर होने लगी। पृथ्वी अपने मॉल्टन स्टेट से ठंडी हुई। यह आखिरकार महासागरों का समर्थन कर सकता है। टेक्टोनिक गतिविधि ने महाद्वीपों का निर्माण किया। Archean Eon में ऑक्सीजन ने वातावरण को भर दिया और दुनिया के अधिकांश आयरन ओर जमा हो गए क्योंकि पृथ्वी की स्थिति स्थिर हुई। यूकैरियोटिक और मल्टीसेलुलर लाइफ आखिरकार प्रोटीरोजोइक इयॉन में उभर सकती है।